हेलो एवरीवन, मैं हूं कंचन। Kanchan's Recipes में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों को होली स्पेशल रेसिपी बता रही हूं फ्रेंड्स, तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी मैदा ले लिया था, इसमें मैंने चुटकी भर नमक डाला है। साथ ही में मैं इसमें मोयम के लिए ऑयल डाल दूँगी। आप चाहे तो घी भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे ऑयल डाल दिया था, इसे अच्छी तरह से मसल दिया है और पानी डाल के मैं इसका सॉफ्ट आटा गूंद लूँगी। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल के इसका सॉफ्ट आटा गूंद लिया है। इसको मैं तेल लगा के ढक के रख दूँगी दस पंद्रह मिनट के लिए, ताकि ये अच्छी तरह से रेस्ट कर ले आटा। यहाँ पे कढ़ाई गर्म हो गई थी, उसमें मैंने दो टेबलस्पून घी गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें मैं डालूँगी एक कटोरी बारीक रवा, इसे सूजी भी कहते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी सूजी डाल दी थी, इसे मैं अच्छी तरह से भूंज लूँगी ताकि इसमें अच्छा सा ब्राउन कलर आ जाए। मेरी सूजी ऑलरेडी भूंजी हुई थी क्योंकि मैं हर महीने सूजी को भूंज के रखती हूँ, तो यहाँ पे सूजी भूंजने के लिए मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगा था। इसमें मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। ड्राई फ्रूट्स आप आपके आवश्यकता अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पे उसके बाद में मैंने इसमें सूखा खोबरा डाल दिया था और इलायची पाउडर डाल दिया है। इन्हें मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी और साथ ही में मैं इसमें डाल दूँगी चारोली। ये ऑप्शनल है फ्रेंड्स। यहाँ पे मैंने चारोली भी डाल दिया है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। इसके बाद में मैं इसे ठंडा होने दूँगी। ठंडा हो जाने के बाद यहाँ पे मैंने बारीक शक्कर को पीस लिया था, तो यहाँ पे मैंने शक्कर का बुरादा डाल दिया है। इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। एक कटोरी सूजी थी तो यहाँ पे एक कटोरी ही मैंने शक्कर का बुरादा लिया है। सारी चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद यहाँ पे टेस्ट करके देखा है कि मीठा कम हुआ है या ज़्यादा। तो यहाँ पे मेरा मीठा बराबर था। आटे को भी दस पंद्रह मिनट हो गए थे रेस्ट होके। उसमें से मैं एक छोटा सा लोई तोड़ लूँगी, नींबू से भी छोटा सा, और इसे पतला बेल लूँगी। जितना पतला मैं बेलूँगी उतना ही खस्ता यहाँ पे ये नाश्ता बनेगा होली स्पेशल। तो यहाँ पे मैंने इसे बेल लिया है, इसे मैं बीच में से कट कर लूँगी। आधा साइड को उठा के मैं रख दूँगी और आधे साइड में एक से डेढ़ टेबलस्पून के करीब मैंने जो सूजी बनाई थी ना अभी, तो वो रख दूँगी और साइड में मैं इसके पानी लगा दूँगी और अच्छी तरह से इसे इस तरह से फोल्ड करूँगी और इसे बंद कर लूँगी ताकि सूजी जो है ना वो फ्राई करते समय बाहर ना निकले। तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरह से सूजी को अच्छी तरह से चिपका दिया है और साइड में मैं फॉक की सहायता से इसे डिज़ाइन दे दूँगी।
तो यहाँ पे मैंने दोनों साइड से अच्छी तरह से डिज़ाइन दे दिया है और इसे मैं अब फोल्ड कर दूँगी। बिल्कुल इस तरह से एक बार या दो बार घुमा करके। आप चाहे तो एक बार भी घुमा सकते हो, क्योंकि दो बार घुमाने से शायद ये टूट जाए। तो यहाँ पे इसकी बिल्कुल सेम टॉफ़ी जैसी डिज़ाइन बन चुकी है। यहाँ पे मैं आप एक और एक तरीका बता रही हूँ। छोटी सी लोई ले ली थी मैंने और इसे पूरी से थोड़ा सा बड़ा बेल लिया है, पर ये पतला बेला है मैंने। इसमें भी मैं एक से डेढ़ टेबल स्पून के करीब सूजी रख दूँगी और पानी साइड से लगा लूँगी। अच्छी तरह से पानी साइड से लगा लूँगी मैं और इसके बाद मैं ऊपर से एक फोल्ड करूँगी, इसे मैं आधा ही फोल्ड करूँगी और इसे अच्छी तरह से चिपका दूँगी और दूसरी साइड से इसके ऊपर मैं इस तरह से रख दूँगी और इसे भी अच्छी तरह से चिपका दूँगी ताकि सूजी जो है ना वो फ्राई करते समय बाहर ना निकले। तो यहाँ पे इसे भी मैं फॉक की सहायता से दोनों साइड से डिज़ाइन बना लूँगी। तो यहाँ पे मैंने दोनों साइड से फॉक की सहायता से अच्छे से डिज़ाइन बना लिए और इसे मैं इस तरह से दबा दूँगी। ये भी बिल्कुल टॉफ़ी की डिज़ाइन ही बन जाएगी फ्रेंड्स, पर ये थोड़ी सी बड़ी बनेगी टॉफ़ी। तो यहाँ पे इसी तरह थोड़े बड़े बड़े टॉफ़ी मैंने बना के तैयार कर लिए फ्रेंड्स। आप चाहे तो छोटे भी बना सकते हो या फिर बड़े भी बना सकते हो। तो इसी तरह मैंने सारे टॉफ़ी को बना के तैयार कर लिए थे। कितने अच्छे लग रहे हैं ना ये दिखने में, बिल्कुल टॉफ़ी जैसे। तो चलिए चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए। यहाँ पे मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया था। इसमें मैं एक एक टॉफ़ी को अच्छी तरह से फ्राई करके निकाल लूँगी। तो यहाँ पे मेरी सारी टॉफ़ी जो है ना वो अच्छी तरह से फ्राई हो गई थी, इन्हें मैं निकाल लूँगी। अब यहाँ पे मैं आपको एक और एक बार बेल करके बता रही हूँ कि मैंने किस तरह से भरा है। तो यहाँ पे मेरी सारी टॉफ़ी बनके तैयार है फ्रेंड्स। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। अगर इस होली आप ये टॉफ़ी बनाएंगे तो सबको बहुत पसंद आएगा और सब बहुत ही इंजॉय भी करेंगे, खास करके बच्चे तो बहुत ही।
अगर आपको मेरा टॉफ़ी गुजिया डिज़ाइन पसंद आई हो फ्रेंड्स तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो, पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.